नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel competition community में। मेरा नाम है नितिन और जैसे कि थंबनेल देखकर आप जान ही गए हैं कि Reasoning Brahmastra सीरीज का यह अगला पार्ट है। ठीक है, इस पार्ट में आज हम क्या टॉपिक देखने वाले हैं, इस पार्ट में हम बहुत ही महत्वपूर्ण यानी कि one of the most important topic जो रीजनिंग में आपको हर पेपर में देखने मिलेगा वह देख रहे हैं, जो कि है ब्लड रिलेशन। एक से दो प्रश्न आने बहुत ही लाजमी है, हमेशा ही पूछे जाते हैं, आगे भी पूछे जाएंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इजी टॉपिक है, थोड़ा सा कहीं कहीं मेहनत करनी पड़ती है बट इसके मार्क्स इजीली हमें मिल जाते हैं। आइए देखते हैं किस किस तरीके के प्रश्न पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं हम हम जो भी इधर आज के जो भी इस Reasoning Brahmastra सीरीज में काम करते हैं वह प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे रहते हैं और अच्छे पेपर में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उनको हम देखते हैं। सबसे पहली रिक्वेस्ट आप सबसे ये रहेगी कि जैसे ही प्रश्न आपको दिखे पहले आप उसे पॉज करेंगे, खुद से सॉल्व करना बहुत जरूरी है। ठीक है, उसके बाद सॉल्यूशन तो आपके पास पॉज से जब प्ले करेंगे तो वापस आ ही जाएगा, परंतु खुद को हमें सॉल्व करना वहां पर ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, तो वो चीज़ आप अपनाएंगे, उतनी ईमानदारी आप सभी को निभानी। दूसरी बात, यहाँ पर जब भी हम ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध पढ़ रहे हैं, यानी कि परिवार की बातें पढ़ते हैं, तो हम सभी को मालूम है एक परिवार में महिलाएं पुरुष सब रहते हैं। ठीक है, तो महिलाओं को आप माइनस कर सकते हैं दिखाने के लिए, पुरुषों को आप प्लस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि आगे चल के कंफ्यूजन ना हो। तो पुरुषों को मैं अमूमन क्या करता हूं, यहाँ पे प्लस से रिप्रेजेंट करता हूं, महिलाओं को फीमेल्स को माइनस से रिप्रेजेंट करता हूं। अब ध्यान से देखिए, ये एक बहुत जरूरी बात है। दूसरी बात, जब भी आप भाई बहन का रिश्ता या भाई भाई का रिश्ता बनाए तो मैं क्या करता हूं, ऐसी साइन बना देता हूं, तो मुझे पता चल जाता है कि आपस में भाई भाई हो सकते हैं, भाई बहन हो सकते हैं, क्योंकि एक ही पीढ़ी में। ये क्यों जरूरी है, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए ये कोई ए, ठीक है, ये एक लड़का है, मैं बोलता हूँ बी है इनकी बहन, तो आपने ऐसे बना दिया। ठीक है, अब मैं बोलूँ सी जो है वह ए की पत्नी है, अब अगर आप उनको भी ऐसे ही बना देंगे सी को पत्नी को, तो कोई देख के नहीं बता पाएगा कि अच्छा ए और बी भाई बहन है और ए और सी पति पत्नी है। कुछ फर्क होना चाहिए भाई बहनों में और पति पत्नी के रिश्तों में, कुछ फर्क दिखना चाहिए। तो मैं क्या करता हूं, भाई बहन यानी कि सिबलिंग वाले रिश्तों में क्या करेंगे, सिंगल लाइन बनाता हूं, जबकि पति पत्नी यानी कि एक शादीशुदा जोड़े के रिश्ते में मैं दो लाइन बना देता हूं। ठीक है, इसको आप एक्स भी बना सकते हैं, आपको जो ठीक लगे आप वैसे बना सकते हैं, मेरे लिए मैं ये बनाता हूँ। ठीक है, तो ये कुछ जरूरी बातें हैं जहां हम आगे प्रश्नों में जाने से पहले कंफ्यूजन यहीं खत्म कर लें और फिर हम उसके आगे इस तरीके से ही अब बढ़ेंगे। आइए देखते हैं किस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं।
पिछले दो एक साल में इस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं रक्त संबंध में, जहां पर कुछ सांकेतिक भाषा में लिखा जाता है और यहाँ पे हमें इसको डिकोड करना है, समझना है, तोड़ना है और फिर देखना है कि कौन सा रिश्ता किसके लिए बन रहा है। जैसे कि यह प्रश्न एक बार आप चेक करिए, CSAT 2021 का। पी हैशटैग क्यू का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान का पति है। पी एट द रेट क्यू का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान की बहन है। पी एंड क्यू का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान की माता है। पी परसेंटेज क्यू का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान का पुत्र है। तो हमसे क्या पूछा गया है, C hashtag F at the rate N, और ये आगे तक बात चल रही है। पहले क्या दिख रहा है, सी हैशटैग एफ यानी कि पहला इंसान दूसरे इंसान का पति है। सी जो है वो क्या हो गया, पति हो गए, यहाँ बना दो। सी जो है वो कौन हो गए, पति हो गए, किसके, एफ के। तो शादीशुदा जोड़ा, एफ हो गई पत्नी। दूसरी बात देखिए, F at the rate N, ये वाली बात यहाँ पे लागू होगी कि एफ जो है वो कौन है, एन की बहन है, ठीक है। एफ बहन है, एन के बारे में अभी तक हमें नहीं पता है, ठीक। एन परसेंटेज जे मतलब ये वाली बात, यानी कि पहला इंसान एन जो है वो जे का क्या है, पुत्र है। एन परसेंटेज जे देख रहे हैं, यानी कि एन जो है पहला इंसान दूसरे इंसान का क्या है, पुत्र। तो एन पुत्र है, वो भी किसका, जे का। तो कहीं ना कहीं जे की दो संतानें हुई, एन और एफ। एन, एन और एफ आपस में क्या है, भाई बहन, ठीक है। तो इनकी दो संतानें हुई, एन और एफ। अभी तक तो यहां से यही समझ में आ रहा है कि दो संतानें हुई, ठीक है। जे हैशटैग जी, जे जो है जी का पति है, जे जो है पहला इंसान दूसरे इंसान का क्या है, पति। तो इनकी पत्नी कौन हुई, जी। ये पति हुए, ये कौन हुई, पत्नी, ठीक। आइए जी एंड यू, यानी कि जी जो है यू की माता है। तो देखिए जी यू की भी माता है, जी अभी तक एफ और एन की माता तो थी ही थी, इनकी एक और संतान हुई, उनका नाम हुआ यू। तो कहीं ना कहीं जे और जी के लिए अब आप बता सकते हैं कि तीन संतानें, एफ एन यू। यू का अभी तक हमें जेंडर नहीं पता है कि महिला है कि पुरुष है। यू हैशटैग जेड, यानी कि पहला इंसान यू जो है वो जेड दूसरे इंसान का पति है। तो ये पति है यानी कि ये भी पुरुष हुआ, और ये जेड का पति है यानी कि जेड क्या हुई, पत्नी हुई, ठीक, महिला हुई। तो इस तरीके की बात बन रही है यहाँ पे कि जे और जी जो थे शादीशुदा जोड़े थे, इनकी तीन संतानें हुई एफ एन यू, ठीक है। एन और यू लड़के हुए, एफ एक लड़की हुई, ठीक है। यू की पत्नी जेड है, एफ का पति सी है। तो इस तरीके से रिश्ता आपका बन रहा है। आइए चेक कर लेते हैं आगे क्या पूछा जा रहा है। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए मैं एक आपको ट्रिक जरूर शेयर करूंगा यहाँ पे कि जब भी पूरे रीजनिंग में या मैथ्स में भी जाके कहीं ऐसे प्रश्न हमें मिले जहां पे हमें ऑप्शंस को ट्राई करना है और देखना है कौन सा सही है या कौन सा गलत है, तो अमूमन मैं क्या करता हूँ, नीचे से शुरुआत करता हूँ। क्यों बोल रहा हूँ, ध्यान से समझिए, क्योंकि अमूमन आंसर नीचे के ऑप्शंस में छुपा रहता है, क्योंकि माइंडसेट ऐसा होता है कि ऊपर से आप चेक करते आएंगे, आप हताश होंगे, आपको आंसर नहीं मिलेगा। इसीलिए मोटे मोटे तौर पे अमूमन आप देखेंगे आंसर नीचे की तरफ छुपाया जाता है। यहाँ पे भी हम नीचे से शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि क्या हमें आंसर मिलता है जल्दी कि नहीं। ठीक है, साठ फीसदी केस में आपको नीचे आंसर मिल जाएगा, चालीस फीसदी केस में ऊपर आंसर मिल जाएगा। ये मैं अब आप पे छोड़ता हूं कि आप कैसा चयन करते हैं। आइए, तो जी जो है क्या सी की मां है? नहीं, जी जो है वह एफ की मां है और एफ का पति सी है, यानी कि जी जो है सी की सास है। यही कथन गलत है, यही कथन गलत है। और हमें क्या चुनना था? सही जो नहीं हो, सही जो नहीं हो मतलब गलत कथन को ही चुनना था। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर यहाँ पे बनता है, मतलब ये आपका चुनने वाला उत्तर बनता है। ठीक है, देखिए बाकी तीन अवश्य सही होंगे। कैसे, मैं ये चेक करा रहा हूं, आपका उत्तर यही आ गया। जे जो है जेड का ससुर है, देखिए जे जो है जेड का ससुर है अवश्य, क्यों? क्योंकि जे जो है उनकी उसी की संतान यू है और यू की पत्नी है ये, तो जे क्या हुआ, जेड का ससुर हुआ। ये कथन अपने में ही सही है। एन और यू भाई हैं, अवश्य दिख रहा है, एन और यू भाई हैं, एक ही माता पिता की संतान है, दोनों लड़के हैं तो भाई हुए। एफ जो है यू की बहन है, एफ एन की बहन थी तो यू की भी अवश्य ही बहन रही होंगी। तो देखिए ऊपर के तीन कथन सही थे, चौथा वाला कथन गलत था जो नीचे फिट हुआ है। तो मैं आशा करता हूं कि आपका भी यही उत्तर आया होगा। आइए चेक करते हैं इस तरीके का और भी एक प्रश्न मैंने देखा है दो हज़ार बाईस में भी पूछा गया। देखिए ये है वो प्रश्न, ठीक है, वही सांकेतिक भाषा का प्रयोग, और आपसे क्या पूछा जा रहा है, कौन सा कथन गलत है। वहां पे ये लिख दिया गया था घुमा फिरा के कि कौन सा कथन सही नहीं, मतलब वो गलत कथन को ही चुनने बोल रहा था। यहाँ पे सीधा उसने लिख दिया गलत कथन को पहचाने। ए प्लस बी का अर्थ है पहला इंसान दूसरे का पति है, ए परसेंटेज बी का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान का पिता है, ए डॉलर बी का अर्थ है पहला इंसान दूसरे इंसान का माता है। ठीक, हमसे पूछा जा रहा है पी प्लस एल, पहले ये चीज दिख रही है इसी को निपटा दो। पी प्लस एल यानी कि ये वाला रिश्ता है, पहला इंसान दूसरे इंसान का पति। तो पी जो है वो क्या हुआ, यहां बना दो, पी जो है वो क्या हुआ, पी हुआ एल का पति, पति है ये पत्नी हो गई। ठीक, अब ये एल और यू पे ध्यान दीजिए, तो एल यू डॉलर है बीच में, यानी कि पहला इंसान दूसरे इंसान की माता है, एल जो है वो यू की माता है। ठीक है, तो माता है, यू के बारे में नहीं पता है। यू परसेंटेज टी, एल और यू हो गया, अब यू से टी पे, यू और टी के बीच में क्या है परसेंटेज, यानी कि ये वाला रिश्ता, यानी कि यू जो है टी के पिता है, यू खुद पिता है, यानी कि ये पुत्र रहे होंगे, इनकी एक संतान हुई टी, इस तरीके से। ठीक है, टी डॉलर एन, इसका अर्थ हुआ ये वाला डॉलर वाला, यानी कि टी जो है वह एन की माता है, टी खुद एक माता है, यानी कि वो पुत्री रही होंगी अपने खानदान में, और ये किन की माता है, एन की।
ठीक, आइए एन प्लस आई में थे, एन प्लस आई, इसका मतलब ये हुआ कि एन जो है वह आई का पति है, तो एन खुद पति है, यानी कि इस खानदान में वह एक पुत्र रहा होगा, प्लस लिख देते हैं यहाँ पे, और ये आई का पति है, यानी कि आई कौन हुई खुद, <clears throat> माफ करिएगा, आई हुई पत्नी। ठीक है, तो इस तरीके का यह खानदान दिख रहा है। यहाँ परदादा लोग तक बात चली गई है क्योंकि चार पीढ़ियां दिख रही है ना, ये पहली पीढ़ी, ये दूसरी, ये तीसरी और ये नीचे वाली चौथी। ठीक, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? मैं क्या करता हूं, मैं हमेशा नीचे से शुरुआत करता हूं। यहाँ पर आप देखिए, क्या एल टी की नानी है? एल जो है टी की दादी है। क्यों? ध्यान से समझिए, टी का पापा है यू और यू की माता है एल। इसका मतलब क्या हुआ, हम अपनी माता, हम अपने पिता की माता को क्या कहते हैं, दादी कहते हैं, ना कि नानी। ये कथन गलत है, यानी कि यही आपको चुनना था, ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर होता। मैं अभी भी आपको दिखा देता हूं कि तीनों ऑप्शन ऊपर के सही होने चाहिए, क्योंकि गलत कथन तो हमने ऑलरेडी पहचान लिया। यू एन का नाना है क्या? देखिए यू एन का अवश्य ही नाना है, क्यों? क्योंकि एन की माता थी टी, ठीक है, हम अपनी माता के पिता को नाना ही कहते हैं, तो ये बात सही थी। टी आई की सास है क्या? देखिए हाँ, टी का बेटा है एन और एन की बीवी है आई, तो टी खुद को देखेंगी आई की सास की तरह, बिल्कुल सही है। यू पी का पुत्र है, यू अगर एल का पुत्र है, एल का पति ही पी है, तो पी और एल की संतान यू हुई और वह पुत्र था ही था। तो देखिए ऊपर के तीन ऑप्शन फिर से सही दिख रहे हैं। ठीक है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, सौ फीसदी नहीं होता है कि नीचे ही आंसर मिले, साठ से पैंसठ फीसदी आप देखेंगे अमूमन केसेस में आपको नीचे उत्तर मिलेगा। तो ये अगर ट्रिक आपको समझ आ रही है, पसंद आ रही है, तो इसके लिए जरूर एक लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए आइए देखते हैं और किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। ए ने बी से कहा, कल मैं अपनी दादी की लड़की के इकलौते भाई से मिला। ए किससे मिला था? ए अपने पिता से मिला था। CSAT 2019 का प्रश्न है। ठीक है, पढ़ते साथ ये वाले प्रश्न बन जाते हैं, जो भी फोटोग्राफ के प्रश्न हो, या हम जैसे कभी कहते हैं इशारा करते हुए मैंने बताया कि देखो ये मेरा ये लगा वो लगा फलाना ढिमकाना, तो इस तरीके के प्रश्न पढ़ते साथ बन जाते हैं। मैं फिर भी आपको ड्रॉ करके भी दिखाता हूँ। ए ने बी से कहा, ए कह रहा है कल मैं, तो जब भी आप अपने दोस्तों से बात करते हैं और बोलते हैं देख यार मैं कल ना यहाँ गया था, तो मैं से आप खुद को रेफर करते हैं, यानी कि ए कह रहा है तो ए खुद को बता रहा है मैं बोल के। ठीक है, ए अपनी दादी, ए अपनी दादी, ए की दादी कौन होगी? ए की दादी वो होगी जो इसके पिता की माता होंगी। ए की दादी कौन होगी? जो इसके पिता की माता हो। ये ए की दादी आ गई। ए की दादी की लड़की, मतलब इनकी एक लड़की भी है, ठीक है, ये लड़की है, लड़की लिख देता हूं मैं, ठीक है, माइनस भी लिख देता हूं।
ए अपनी दादी की लड़की के इकलौते भाई, यानी कि ये, ठीक है, इकलौते भाई ये से मिला। यानी कि हुआ क्या, पूरी पिक्चर ये है कि ए की दादी की लड़की, ठीक है, ए की दादी की लड़की कौन हुई, ए की बुआ का इकलौता भाई कौन हुआ, बुआ का इकलौता भाई कौन होगा, हमारे पिताजी। तो ये हो गए वो, ठीक है। तो अब आप देखिए क्या ए अपने पिताजी से ही नहीं मिला था? बिल्कुल यहाँ पे वही बात स्पष्ट होती है। कल मैं अपनी दादी की लड़की के इकलौते भाई, दादी की लड़की, ये दादी भी लिख देता हूँ कि कंफ्यूजन दूर हो जाए, दादी की लड़की के इकलौते भाई, इनका इकलौता भाई मतलब हमारा पिता। तो ऐसा भी पूछा जा सकता था कि ये लड़की क्या लगती है, तब हम बोलते ये लड़की ए के लिए बुआ लगती, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बात स्पष्ट होती है कि लड़की यानी कि बुआ का इकलौता भाई कौन होगा, हमारे पिताजी। तो यहाँ पे कौन आएंगे, पिता। तो ऑप्शन नंबर डी ऐसे भी आप लिख सकते थे, परंतु ये वाले प्रश्न में इतनी आपको ड्राइंग करने की भी आवश्यकता नहीं है, पढ़ते साथ भी यह प्रश्न बन जाता है, सिर्फ अभ्यास की जरूरत पड़ती है। आइए देखिए ये वाला प्रश्न बनाने की कोशिश करिए। रवि श्वेता का भाई है, ज्योति नीलम की बहन है, श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है। काफी सारे रिश्ते दिए हैं, इसको बना के ही देखते हैं, ठीक है। आप पॉज करके पहले इसे ट्राई करेंगे। तो ये प्रश्न है आपके CSAT 2020 का, चेक करते हैं। रवि श्वेता का भाई है, यानी कि रवि खुद भाई है, प्लस हो गया किसका, श्वेता का। श्वेता के बारे में नहीं लिखा है, ठीक। ज्योति नीलम की बहन है, अब यहाँ कहाँ बनेंगी ज्योति और नीलम, इन दोनों संबंधित अभी नहीं दिख रही है, तो मैं ज्योति और नीलम को यहाँ कहीं बना दूं, बना देते हैं। ज्योति बहन है नीलम की, ठीक, तो ज्योति महिला है अभी तक। श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है, श्वेता एक पुत्री है, मुझे ये तो मालूम है भाई बहन है तो इनके पिता एक ही रहे होंगे, परंतु अभी तक यह नहीं स्पष्ट हो रहा था कि क्या यह पुत्री है कि पुत्र है, पर अब समझ में आ गया कि ये पुत्री है, यानी कि ये भाई है और ये बहन है, ठीक है। नीलम सुभाष की पुत्री है, नीलम जो है पुत्री है, यानी कि ये भी माइनस हो गई, महिला है। नीलम की बहन कौन थी, जे। तो इन दोनों के पिता या माता हुई सुभाष, ठीक है। नाम से तो वैसे मर्द लग रहा है, बट यहाँ पे अभी मैं नहीं लिखूंगा प्लस या माइनस, ठीक है, स्पष्ट हो जाएगा तो लिख देंगे। तो इन सुभाष की संतानें कौन हुई, जे और एन, दोनों जो बहनें हैं, दोनों पुत्रियां हैं उनकी, ठीक है। आगे क्या लिखा है, ज्योति रवि की माँ है, यानी कि ये जो ज्योति थी नीलम की बहन, वह रवि की माँ है। तो मैं इस रवि को वहां नीचे जाके फिट कर देता हूं। रवि की ये माँ थी, ठीक है, रवि खुद भाई है किसका, श्वेता का, यानी कि ज्योति की दो संतानें हुई अभी तक, आर और एस, ठीक। महेश जो है नीलम की एकमात्र बहन, नीलम की एकमात्र बहन कौन है, ज्योति का पति है। नीलम की एकमात्र बहन ज्योति का पति कौन है, महेश। शादीशुदा जोड़ा, महेश प्लस लिख देता हूं यहाँ पे, क्योंकि नील ज्योति खुद महिला है, पति मेल रहा होगा। रोहित का सुभाष से क्या संबंध है, देखिए रोहित की माता का पिता भी हो सकता है, ये पत, आ, की माता भी हो सकती है, परंतु रोहित इस खानदान में कैसा है? सुभाष के संदर्भ में, सुभाष के संदर्भ में रोहित खुद को पाएगा कि ये मैं इस खानदान में एक पोता हूं। क्या हूं? पोता हूं, क्योंकि प्लस है मतलब पुरुष है। एस के ये श्वेता के लिए पूछा जाता तो हम बोलते पोत्री, पोती है या पौत्री है, ठीक है। तो रोहित क्या है? पौत्र है। ऑप्शन नंबर बी स्पष्ट उत्तर है। इंग्लिश में पूछा जाता तो रोहित सुभाष के लिए ग्रैंड सन लगता, श्वेता ग्रैंड डॉटर लगती। हिंदी में आप इसको पौत्र बोल सकते हैं, ठीक है। बढ़िया, देखिए इजी क्वेश्चंस हैं, बहुत ज्यादा कठिन चीजें पेपर में नहीं पूछी जाती हैं, ठीक है। आइए चेक करते हैं। देखिए ये वाला अब एक प्रश्न बचता है, ठीक है। पैसेज फॉर्म में ये प्रश्न कई बार प्रश्न पढ़ते साथ इंसान इस प्रश्न को छोड़ देता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप पढ़ोगे P Q R S T U V W और एक्स एक नौ सदस्यों का परिवार है। आप देखिए ये 2021 का प्रश्न है। ये पैसेज के बाद दो प्रश्न आगे पूछे गए हैं जो इस पे आधारित है, ठीक है। तो आपको ध्यान दीजिए, इसको अगर एक मिनट बाकी क्वेश्चन के लिए देते हैं तो इसको अगर दो मिनट भी देते हैं तो कोई खराब बात नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको पता है अगर ये दो मिनट में आप बना लेते हैं तो ये दोनों ऑप्शन चुनने में आपको समय नहीं लगेगा। तो इस तरीके के प्रश्नों से आपने भागना नहीं है। आइए चेक करते हैं। P Q R S T U V W और एक्स एक परिवार के नौ सदस्य हैं जो एक भीषण चक्रवात यानी कि साइक्लोन के कारण एक घर में फंस गए हैं, ठीक। नौ सदस्यों में तीन विवाहित जोड़े, तीन मैरिड कपल है ना, तीन मैरिड कपल। एक बच्चे के माता पिता दोनों जीवित हैं, यानी कि इस खानदान में कोई भी जो बच्चा है उसके अगर मॉम जिंदा है तो पापा भी जिंदा है, इस तरीके की बात करी जा रही है, ठीक है। यहाँ पे मौजूद कितने हैं इन नौ जन में? अभी तो यहाँ पर मौजूद तीन शादीशुदा जोड़े हैं, ठीक है। मौजूद यहाँ पे तीन शादीशुदा जोड़े हैं। आर टी का चाचा, यानी कि यहाँ से रिश्तेदारी बतानी चालू हो गई, तो हम ड्रॉ करते हैं। आर जो है टी का चाचा है, आर चाचा हुआ किसका? टी का, यानी कि टी इससे एक पीढ़ी नीचे आएगा। आर खुद को चाचा कब कहेगा टी का? तभी कह पाएगा, यानी कि आर के भाई का बच्चा अगर टी है तब, ठीक है ना, आर के भाई का बच्चा अगर टी है तब, ठीक है, क्योंकि हम भी अपने पिता के भाई को ही चाचा कहते हैं, ये बात आपको समझनी है। तो आर टी का चाचा है जो वी की इकलौती बेटी है, टी बेटी है, ठीक है। आर चाचा था, पुरुष था, वी टी के माता पिता में से कोई एक जन है, ठीक है, वी इन दोनों में से कोई एक जन है, ठीक है, हमें पता नहीं है कौन है। आइए चेक करते हैं आगे। डब्लू जो है एक्स की चाची है, यहाँ एक्स ही हमें नहीं मालूम है। एक्स जो है आर की इकलौती बेटी, यहां से अब आपको पता चल गया कि आर की एक ही बेटी, इकलौती बेटी कौन है? एक्स बेटी है।
ठीक है। और इसकी चाची कौन है? डब्लू। आप देखिए अब यहाँ पे बात स्पष्ट होगी कि एक्स की चाची कौन लगेगी, आपकी चाची कौन होगी? आपकी चाची वो होंगी जो आपके चाचा की बीबी हो। आपके चाचा की बीबी मतलब जो आपके पिता के भाई की बीबी हो। तो एक्स के पिता आर के भाई यहाँ पे की बीबी हो, ये कौन लगी? डब्लू। डब्लू क्या लगी? एक्स की चाची। तो ये चाची हो गई। यानी कि मुझे मालूम है कि टी में से किसी के माता पिता वी तो था ही था, क्योंकि वी की संतान टी थी। तो अब मुझे पता चल रहा है कि वी कौन होगा, यहाँ पे एक पुरुष होगा। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ था, यहाँ पे ये बात लिखी हुई थी कि वी की संतान टी है, ठीक है। अब मुझे पता चल रहा है कि डब्लू जो है एक्स की चाची है, यानी कि यहाँ पे आर के भाई की बीबी है कौन? डब्लू। तो अब मुझे मालूम है कि ये बीबी है और ये वी है नहीं, ये तो खुद डब्लू है। तो यहाँ पे वी आना चाहिए जो कि एक पुरुष हो, ठीक है। और इन दोनों की संतान कौन है? टी, जो कि एक बच्ची है, बेटी है, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पे चीजें को फिक्स करना था। तो पांच जन तो यहाँ फिक्स हो गए, एक शादीशुदा जोड़ा भी आपको यहाँ पे मिल चुका है, ठीक। आइए, डब्लू जो है एक्स की चाची भी हो गई, दिख रही हैं, जो कि आर की इकलौती बेटी है, ठीक। एस जो है क्यू की बहू है। अब क्यू कहाँ है? क्यू तो पता नहीं है। क्यू की बहू है जो डब्लू का पिता है, यानी क्यू जो है वो डब्लू का पिता है। क्यू यहाँ पे एक पिता है, किसका? डब्लू का। और एस इसकी बहू है। देखिए अगर ये डब्लू का पिता है, डब्लू खुद एक पुत्री है, ठीक है, तो क्यू के लिए अगर एस को बहू होना है तो क्यू का एक बेटा होना चाहिए जिसकी बीबी एस हो सकती है। इसका एक बेटा होना चाहिए जो डब्लू का भाई रहा होगा, ठीक है, और इसकी एक बीबी होनी चाहिए जो एस होगी, ठीक है। तभी तो आप बोलोगे कि क्यू जो है एस का ससुर है या एस जो है क्यू की बहू है, ठीक बात है, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं और क्या क्या लिखा है। एस क्यू की बहू है जो डब्लू का पिता है, डब्लू का पिता हो गया, एस की एस जो हो गई बहू हो गई क्यू की, ठीक है, क्योंकि एस ने क्यू के लड़के से शादी करनी है। अब आप देखिए वी का विवाह एस से नहीं हुआ है, तो वी तो हमें यहाँ पे स्पष्ट हो गया था कि वी का विवाह यहीं पे हुआ है, ठीक है, डब्लू से, और एस से नहीं हुआ है। यू जो है पी की माँ है, ठीक है। अब आप देखिए ये भी इस खानदान में एक बच्चा ही है, इसके माता पिता जीवित हैं, यानी कि यहाँ पे एक बीबी की जगह बनती है, ठीक है। ये भी उसी खानदान में बच्चा है, तो अवश्य ही इसकी माता जिंदा रहनी चाहिए। तो यू जो है पी की माँ है जो महिला सदस्य नहीं है। आपको मालूम है यहाँ पे आपको एक पुत्र की जरूरत थी, ठीक है। पुत्र इसीलिए क्योंकि एस की शादी एक लड़के से हुई होगी तभी एस बहू बन पाएगी किसकी, क्यू की। तो यहाँ पे आपको एक पुत्र वैसे भी चाहिए, यानी कि एक पुरुष आपको वैसे भी चाहिए। वह पुरुष कौन हो सकता है?
पी हो सकता है। तो अब क्या होगा, देखिए यहाँ पे बैठाने वाली बात है, संजोग से आप बैठाएंगे इसे। पी को आपने यहाँ पे बैठाया, ठीक है, एक पुत्र मिल गया जो कि जरूरत भी थी, एस अब बहू होने लग गई, ठीक है, और ये क्या लिखा है कि यू का पुत्र है पी। तो अब आप देखो कि इन दोनों को माता पिता भी मिल गए, इन दोनों को क्या मिल गए, माता पिता भी मिल गए, और हमें और क्या मिल गया, एक शादीशुदा जोड़ा मिल रखा था, एक यहाँ मिल गया, अब ये एक यहाँ मिल गया, तो तीन शादीशुदा जोड़े भी यहाँ मिल गए, जो भी संतान है, जो भी बच्चा है, उनके माता पिता भी यहाँ पे मिल गए। अवश्य ही ये एक प्रश्न जरूर बन सकता है कि एक्स के लिए यहाँ पे पिता अवेलेबल थे, माता अवेलेबल नहीं है, परंतु यहाँ पे यह लिखा गया है, क्या लिखा गया है कि एक बच्चे के माता पिता दोनों जीवित हैं, जीवित रहे होंगे शायद। ये जो नौ जन बेचारे यहाँ साइक्लोन में आके चक्रवात में फंस गए हैं, तो ये शायद इनकी पत्नी यहाँ पे नहीं फंसी है, नहीं आई होंगी इनके साथ, तो यहाँ पे इसीलिए हम नहीं बना रहे। जबकि अगर हमें बनाने का मौका मिलता तो एक सदस्य और एक महिला रहती तो हम यहाँ पे उनको बना सकते थे, पर तब क्या होता, तीन की जगह हमें चार विवाहित जोड़े भी देखने को मिलते, ठीक है। तो अभी नहीं उनके बारे में चर्चा की गई है तो हम यहाँ पे उन्हें नहीं फिक्स करेंगे। जितनी चर्चा की गई है पाँच, और ये हो गए दो सात और दो नौ, ये नौ जनों की चर्चा की गई है, हमने यहाँ पे इन नौ जनों के रिश्तों को बना लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको फिट कराना पड़ेगा। डिसेंट क्वेश्चन है। आइए देखते हैं प्रश्न क्या पूछे जा रहे हैं। यू का वी से क्या संबंध है? यू कहाँ है? यू है ये, इनका वी से क्या संबंध है? देखो यू की बेटी है डब्लू, है ना, क्योंकि क्यू की बेटी डब्लू थी तो यू और क्यू की संतान हुई, लड़की संतान हुई डब्लू, उसका पति है वी। तो यू का वी से क्या संबंध है? यू खुद को देखेंगी इसकी सास की तरह और वी खुद को देखेगा यू के दामाद की तरह, ठीक है। खैर आपसे क्या पूछा गया, यू का वी से संबंध पूछा गया, तो यू यहाँ पे खुद को एक सास की तरह देखेंगी वी के संदर्भ में, है ना, क्योंकि वी ने किससे शादी कर रखी है, डब्लू से। डब्लू कौन है, यू की बेटी है, ठीक है। तो आप अपनी बेटी, मतलब आप अगर महिला हैं तो आप अपनी बेटी के पति के लिए एक सास हुई, है ना। आइए दूसरा प्रश्न देखिए, टी का क्यू से क्या संबंध है? टी का क्यू से क्या संबंध है? टी यहाँ पे है, क्यू से। देखिए टी क्या हुई, ग्रैंड डॉटर हुई, दो पीढ़ी नीचे, तो आपको मालूम है ये आपके दादा या दादी, नाना या नानी जो भी लगे, आप तो इधर पुत्री हैं और दो संतान नीचे हैं, तो आप कुछ तो यहाँ पे ग्रैंड डॉटर या ग्रैंड सन हो सकते थे। बेशक आप पुत्री हैं तो आप ग्रैंड डॉटर होंगी यहाँ पे। पोती ऑप्शन नंबर सी आपका उचित उत्तर है। तो ये प्रश्न डिसेंट था, इसका अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो बिल्कुल ले सकते हैं, कमेंट भी कर सकते हैं अगर कुछ आपत्ति आपको लगती है तो, ठीक है। तीन शादीशुदा जोड़े भी हमने मिला लिए, लोगों के माँ बाप भी मिल गए। टी भी एक बच्ची थी इस खानदान में, इसको भी माता पिता का सुख मिल गया। ये दोनों इस खानदान में बच्चे थे, इनको भी यहाँ पे माता पिता का सुख मिल गया। तो जितनी कंडीशन दी थी उनको हमने बखूबी यहाँ पे बनाने की कोशिश करी है। बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा ना रखते हुए मैंने कोशिश करी थी कि पिछले तीन साल में जितने भी प्रश्न बने होंगे CSAT में आपके रक्त संबंध से संबंधित, वह पूरे यहाँ पे लेने की कोशिश करी गई है। अगर यही चीज़ आपको अच्छी लगती है तो आप बिल्कुल इसे सपोर्ट करिए। तो ऐसे ही क्या होगा, आगे हम और वीडियो और टॉपिक्स पे आपके लिए बेशक जल्द से जल्द लेकर आएंगे। मिलते हैं फिर अगली गुरुवार को, तब तक के लिए शुक्रिया।